गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो? मैं दीपक जाखड़, व्याख्याता भूगोल, शास्त्री सीनियर सेकेंडरी स्कूल फतेहपुर शेखावाटी सीकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। बच्चों, हम पढ़ रहे थे कक्षा दस में भारतीय कृषि, पिछले अध्याय में, पिछली कक्षा में पढ़ी थी। आज हम पढ़ेंगे अध्याय नंबर दस, खनिज व ऊर्जा संसाधन। सबसे पहले बात करते हैं खनिज किसे कहते हैं। खनिज किसे कहते हैं? तो प्रकृति प्रदत्त वे सभी रासायनिक तथा भौतिक गुणों वाले पदार्थ जो मानव के लिए विभिन्न क्षेत्रों में उपयोगी होते हैं, खनिज कहलाते हैं। दूसरी बात, खनिज और ऊर्जा संसाधन। तो वे संसाधन जिनसे ऊर्जा प्राप्त होती है उसे ऊर्जा संसाधन कहते हैं। संसाधन किसे कहते हैं? संसाधन की बात करें तो प्रकृति प्रदत्त वे सभी वस्तुएँ जो मानव के लिए उपयोगी होती हैं वो सभी क्या कहलाती हैं? संसाधन कहलाती हैं। जैसे ये चौक है, ये भी एक संसाधन है। ये आपके सामने जो बोर्ड है, ये भी एक संसाधन है। आपके हाथ में जो मोबाइल है वह भी एक संसाधन है। हम बात कर रहे हैं इस अध्याय में खनिज की। प्रकृति प्रदत्त वे सभी रासायनिक तथा भौतिक गुणधर्मों वाले पदार्थ जो मानव के लिए उपयोगी होते हैं, मानव के लिए विभिन्न क्षेत्रों में उपयोगी होते हैं, उसे क्या कहते हैं? खनिज कहते हैं। भारत के संदर्भ में आज हम खनिजों का अध्ययन करेंगे और भारत में छियानवे प्रतिशत खनिज, बाण कितने? छियानवे प्रतिशत खनिज प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय पठार, अरावली पर्वत का जो क्षेत्र है, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, ब्रह्मपुत्र घाटी क्षेत्र, ब्रह्मपुत्र घाटी क्षेत्र व दक्षिण का दक्षिण का तटीय क्षेत्र, भारत के इन पांच क्षेत्रों में छियानवे प्रतिशत खनिज पाए जाते हैं। प्रायद्वीपीय पठार, अरावली पर्वतमाला, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, ब्रह्मपुत्र घाटी क्षेत्र, दक्षिण का तटीय क्षेत्र। उसके बाद हम बात करें तो भौतिक व रासायनिक, भौतिक व रासायनिक गुणों के आधार पर खनिजों को अनेक भागों में वर्गीकृत किया जाता है, यानी कि खनिजों का वर्गीकरण। वर्गीकरण की बात करें तो वर्गीकरण में सबसे पहले बात करते हैं हम, एक होता है धात्विक खनिज। क्या होता है? धात्विक खनिज। दूसरा होता है अधात्विक खनिज, अधात्विक खनिज। और तीसरा होता है ऊर्जा खनिज। अब देखो बच्चों, सीधी सी बात है कि जिन खनिजों से हमें ऊर्जा की प्राप्ति होती है वे खनिज क्या कहलाते हैं? ऊर्जा खनिज। वे खनिज जिसमें धातु का अंश पाया जाता है धात्विक खनिज। वे खनिज जिसमें धातु का अंश नहीं पाया जाता है वे क्या होते हैं? अधात्विक खनिज। जैसे सोना है, चांदी, लोहे से तांबा, ये क्या है? धात्विक खनिज है। लेकिन नमक, जिप्सम, अभ्रक, ये सभी क्या हैं? अधात्विक खनिज हैं। उसके बाद कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी क्या हैं? ऊर्जा खनिज हैं। हम इस धात्विक खनिज को भी दो भागों में बांटते हैं। एक होता है लोहे धात्विक, एक क्या होता है? लोहे धात्विक खनिज, और दूसरा होता है अलोहे धात्विक खनिज, अलोहे धात्विक खनिज। वे खनिज जिसमें लोहे धातु का अंश पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? लोहे धात्विक खनिज। जैसे लोह अयस्क, लोह अयस्क, मैंगनीज, मैंगनीज, पाइराइट, मैंगनीज, पाइराइट, ये सभी क्या हैं? लोहे धात्विक खनिज है। अलोहे धात्विक खनिज के अंतर्गत कौन से आते हैं? जिसमें लोहे धातु का अंश नहीं पाया जाता है। आपका सीसा जस्ता, एक बात ध्यान में रखना, सीसा जस्ता का नाम हमेशा साथ में आएगा, इसे जुड़वा खनिज के नाम से भी जाना जाता है। तो आपका सीसा जस्ता, तांबा, ये सभी खनिज किसके अंतर्गत आते हैं? एलो अधात्विक के अंतर्गत। अधात्विक खनिजों के अंतर्गत नमक, जिप्सम, अभ्रक, संगमरमर, चूना पत्थर, वे सभी क्या हैं? अधात्विक खनिज। ऊर्जा खनिज को भी हम बच्चों दो भागों में बांट सकते हैं। एक होता है ईंधन खनिज, ईंधन खनिज, दूसरा होता है अणुशक्ति खनिज, अणुशक्ति खनिज। ईंधन खनिज है, ईंधन खनिज की बात करें तो जिनसे हमें ईंधन के रूप में ऊर्जा प्राप्त होती है, जैसे पेट्रोलियम, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस, यह किसके अंतर्गत आते हैं? ईंधन के अंतर्गत आते हैं। अणुशक्ति खनिज, अणुशक्ति खनिज के अंतर्गत जिनसे आणविक शक्ति की प्राप्ति होती है, जिन खनिजों से आणविक शक्ति प्राप्त होती है, जैसे यूरेनियम है, थोरियम है, बेरिलियम है, ये सभी कौन से हैं? अणुशक्ति खनिज। तो याद हो जाएंगे बच्चों, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज, ऊर्जा खनिज। उसके बाद हम बात करते हैं कि भारत में लगभग सौ प्रकार के, कितने प्रकार के? सौ प्रकार के धात्विक, अधात्विक ऊर्जा सभी खनिज सौ प्रकार के पाए जाते हैं, जिनमें से वर्तमान में सौ प्रकार के पाए जाते हैं, जिनमें से वर्तमान में कितने महत्वपूर्ण खनिज हैं? निवासी। कितने? निवासी। निवासी में से बावन अधात्विक खनिज हैं। बावन क्या हैं? अधात्विक खनिज। दस धात्विक खनिज, तेईस सूक्ष्म खनिज, चार ईंधन खनिज या ऊर्जा खनिज। इस प्रकार कितने हो गए? निवासी खनिज हो गए। खनिजों की दृष्टि से भारत एक संपन्न देशों की श्रेणी में आता है। उसके बाद हम बात करते हैं भारत की प्रमुख खनिज पेटियों की, यानी कि भारत के किन किन क्षेत्रों में खनिज पाया जाता है और कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं। उनमें बात करें तो भारत को पांच खनिज पेटियों के अंतर्गत बांटा गया है। कितनी? पांच। उसमें पहली आती है पूर्वी, सॉरी उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्वी प्रायद्वीपीय भाग, उत्तर पूर्वी प्रायद्वीपीय भाग। नंबर दो पर आता है मध्य क्षेत्र, मध्य क्षेत्र या फिर मध्य पेटी। ये उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय भाग है, पेटी हो जाएगी, मध्य पेटी हो जाएगी। तीसरा हो जाएगा आपकी उत्तरी पूर्वी हो गई, मध्य हो गई, दक्षिण पेटी हो जाएगी। चौथा हो जाएगा दक्षिणी पश्चिम पेटी, दक्षिण पश्चिम पेटी। पांचवी हो जाएगी उत्तरी पश्चिमी पेटी, उत्तरी पश्चिमी पेटी। सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय पेटी की। उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय जो पेटी है ये भारत के किस क्षेत्र में है? तो बात करते हैं ये छोटा नागपुर, छोटा नागपुर का पठार वह उड़ीसा का क्षेत्र आता है इसके अंतर्गत, या कह सकते हैं छोटा नागपुर वह उड़ीसा तक विस्तृत है, उड़ीसा के क्षेत्र में विस्तृत है, के क्षेत्र में विस्तृत है। यहाँ पर अगर हम उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय पेटी के अंतर्गत खनिजों की बात करें तो कौन-कौन से खनिज आते हैं? लौह अयस्क। कौन से खनिज आते हैं? लौह अयस्क, मैंगनीज, बॉक्साइट, अभ्रक, तांबा, कोयला, ये सभी छोटा नागपुर व उड़ीसा के क्षेत्र में पाए जाते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं बच्चों मध्य पेटी की। कौन सी पेटी की? मध्य पेटी की। उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय पेटी प्रथम श्रेणी की खनिजों की प्रथम श्रेणी की पेटी है, ये द्वितीय श्रेणी की पेटी है। इसका जो क्षेत्र है वो है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश। महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश। ये हो गया अपना क्षेत्र, यानी कि मध्य पेटी का क्षेत्र है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश तक विस्तृत है। इसके अंतर्गत कौन कौन से लोह अयस्क, कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं? लोह अयस्क, मैंगनीज, बॉक्साइट, अभ्रक, तांबा, तांबा नहीं होता अभ्रक। उसके बाद हम बात करते हैं, ये तो होते होते हैं जो उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय पेटी के अंतर्गत खनिज थे वो तो हैं ही हैं, इनके साथ ही संगमरमर, संगमरमर, चूना पत्थर व पन्ना जैसे खनिज भी शामिल हैं। उसके बाद है दक्षिणी पेटी। कौन सी आती है तीसरी? दक्षिणी पेटी। दक्षिणी पेटी के अंतर्गत कर्नाटक व तमिलनाडु, कर्नाटक व तमिलनाडु की उच्च भूमि आती है, उच्च भूमि तक विस्तृत है दक्षिणी पेटी। इसके अंतर्गत कौन कौन से खनिज आते हैं? इसके अंतर्गत मुख्यतः आते हैं लोह अयस्क। कौन कौन सा? लोह अयस्क व बॉक्साइट। कौन सा? लोह अयस्क व बॉक्साइट। अन्य जो मैंगनीज है, अभ्रक है, कोयला है, तांबा है, ये बहुत ही कम यानी न्यून मात्रा में पाए जाते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं दक्षिण पश्चिम पेटी की। कौन सी पेटी? दक्षिणी पश्चिमी पेटी। इसके अंतर्गत आता है दक्षिणी कर्नाटक। ये कहाँ तक विस्तृत है? दक्षिणी कर्नाटक व गोवा में विस्तृत है। दक्षिणी कर्नाटक वह कहाँ? गोवा में विस्तृत है। इसके अंतर्गत लोह अयस्क, लोहसक, गार्नेट, मृत्तिका जैसे खनिज पाए जाते हैं। उसके बाद आते हैं उत्तरी पश्चिमी पेटी। कौन सी आती है? उत्तरी पश्चिमी पेटी। उत्तरी पश्चिमी पेटी के अंतर्गत क्षेत्र आता है अपना राजस्थान का अरावली क्षेत्र। राजस्थान, इसके अंतर्गत आता है आपका राजस्थान का अरावली क्षेत्र, वह उसे स्पर्शी यानी उससे जुड़ा हुआ गुजरात का क्षेत्र, गुजरात का क्षेत्र। यहाँ तक ये विस्तृत है। बात करें खनिजों की, इसके अंतर्गत खनिज कौन से आते हैं इस पेटी में? तो इस पेटी के अंतर्गत पहली बात तो आते हैं अधात्विक खनिज। कौन से खनिज आते हैं? अधात्विक खनिज। अधात्विक खनिज कौन से होते हैं? जैसे सीसा, जस्ता, तांबा, ये आते हैं। उसके बाद ये तो एलोए धात्विक हो गए। ये तो क्या, पहले तो क्या आते हैं? एलोए धात्विक, एलोए धात्विक खनिज हो गए। उसके बाद अधात्विक खनिज आते हैं, नमक, अभ्रक, जिप्सम जैसे खनिज आते हैं। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद ऊर्जा खनिज। अरावली अरावली पर्वतमाला के नज़दीक ही राजस्थान में पेट्रोलियम के भी पर्याप्त मात्रा में भंडार मिले हैं। तो ये था भारत के खनिजों का पेटियों के माध्यम से वर्गीकरण। कितने भागों में बांटा हमने? पांच भागों में। नंबर एक, उत्तरी पूर्वी प्रायद्वीपीय भाग, जिसके अंतर्गत कौन सा क्षेत्र आता है? छोटा नागपुर व उड़ीसा के पठार तक विस्तृत है ये पेटी। दूसरी आती है मध्य पेटी, जो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश के क्षेत्र तक विस्तृत है। तीसरी आती है दक्षिणी पेटी, जिसके अंतर्गत कर्नाटक व तमिलनाडु की उच्च भूमि का क्षेत्र आता है। नंबर चार पर आता है वो है दक्षिणी पश्चिमी पेटी, और दक्षिणी पश्चिमी पेटी के अंतर्गत जो क्षेत्र आता है वो है कर्नाटक का दक्षिणी भाग वह गोवा का संपूर्ण क्षेत्र आता है इसके अंतर्गत। उसके बाद नंबर पाँच पर उत्तरी पश्चिमी पेटी, उत्तरी पश्चिमी पेटी में गुजरात व राजस्थान के अरावली पर्वतमाला जो क्षेत्र है वह इसके अंतर्गत आता है। यह था बच्चों आपका खनिजों के बारे में, खनिजों का पेटियों के माध्यम से वर्गीकरण या खनिजों का वर्गीकरण। आगे की कक्षा में हम पढ़ेंगे एक एक खनिज के बारे में कि जो ये लोह अयस्क है, तांबा है, जस्ता है, सीसा है, ये कहाँ कहाँ पर पाया जाता है, किसी राज्य में पाया जाता है और राज्य के भी किन किन स्थानों पर पाया जाता है, उनका अध्ययन हम आगे की कक्षा में करेंगे। धन्यवाद।